डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। 12 july 2022 को शनि अपना Rashi Parivartan कर रहे हैं। पतित हो जाएंगे, वापस गिर जाएंगे, Makar Rashi में मकरस्थ हो जाएंगे। जब भी कोई बड़ा ग्रह Rashi Parivartan करता है तो मूर्ति निर्णय भी देखा जाता है, जिसको हम पाया निर्धारण भी कहते हैं। चार तरह के पाए होते हैं, स्वर्ण, रजत, ताम्र और लोहा, यानी कि सोना, चांदी, तांबा और लोहा। सबसे पहले ये rashifal कहाँ से देखें? मैं हर बार कहता हूँ कि बड़े rashifal लग्न से देखने चाहिए, लेकिन ये पर्टिकुलर rashifal आप अपनी चंद्र राशि से ही देखें, क्योंकि चंद्रमा का इसमें बहुत बड़ा रोल है। दूसरा पॉइंट, जो ये पाया निर्धारण होता है ये थोड़ा टेक्निकल होता है, इसलिए जिसको Jyotish का थोड़ा बहुत ज्ञान है वो तो समझ जाएगा, नहीं तो ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश मत कीजिएगा। जैसा मैं बता रहा हूँ उसको वैसा ही मानिएगा। किस तरह से निर्धारण होता है? जिस समय शनि अपना Rashi Parivartan करता है उस समय चंद्रमा आपके किस भाव में गोचर कर रहे हैं चंद्र राशि से, तभी मैं कह रहा हूँ थोड़ा टेक्निकल होता है। जिस समय Shani Rashi Parivartan करते हैं, फॉर एग्जाम्पल 12 जुलाई को शनि रात के समय Rashi Parivartan करेंगे, सपोज 9 बजे, 9 बजे चंद्रमा कहाँ गोचर कर रहे हैं आपकी चंद्र राशि से, आपकी जो जन्म कुंडली है उससे, उस पर निर्धारित होगा कि आपका कौन सा पाया बनता है। जैसे कि अगर आपकी जन्म कुंडली में जो चंद्रमा है उससे जो गोचर में चंद्रमा है वो 1 6 11 भाव में होते हैं तो आपका सोने का पाया बनता है। इस तरह से यदि वो 2 5 9 में होते हैं तो आपका चांदी का पाया बनता है। यदि वो 3 7 10 में होते हैं तो तांबे का, और 4 8 12 में होते हैं तो लोहे का पाया बनता है। हर राशि के हिसाब से मैंने बताया हुआ है, इसलिए जिसको समझ नहीं आता कोई बात नहीं, आप सिर्फ अपना rashifal सुन लीजिएगा। एक और भ्रांति फैलाई गई है, स्पेशली कुछ पार्ट्स के हमारे देश में, इसके बारे में एक अलग राय बना दी गई है कि जो तांबे का पाया होता है वो सबसे अच्छा होता है और लोहे का भी अच्छा होता है और सोने का अच्छा नहीं होता। देखिए, हमारे शास्त्र बहुत क्लियर होते हैं, उसमें कुछ लोग अपनी थ्योरीज लगा लेते हैं, वो उनकी अपनी सोच होती है, मैं ना ही उसको सही कहता हूँ ना ही गलत कहता हूँ। शास्त्रों ने साफ बताया है कि सोना सबसे अच्छा, चांदी उससे थोड़ा कम अच्छा, तांबा ठीक ठाक मेहनत के साथ फल देगा, लोहे का जो पाया होता है वो थोड़ा मुश्किल रहता है। जैसे आपने ओलंपिक्स देखे होंगे तो सबसे अच्छा जो गोल्ड मेडल होता है, फिर सिल्वर मेडल, फिर तांबे का मेटल। उसी तरह से ये मूर्ति निर्णय भी होता है। कई जगह पर इसके बारे में भ्रांति, जैसे मैंने कहा, फैलाई गई है। ऐसा कुछ नहीं है, शास्त्रों में कहीं नहीं लिखा, ना ही मैंने अपने एक्सपीरियंस में ऐसा देखा है। जो सोने का पाया होता है वो सबसे अच्छा ही होता है, कोई भी ग्रह हो। किसी किसी जगह पर ये भ्रांति है या फिर इस मत के विरोध में जाके कुछ लोग कहते हैं कि जो लोहे का पाया होता है सबसे अच्छा होता है, तांबे का पाया सबसे अच्छा होता है। अलग अलग थ्योरीज हैं, वो अपनी थ्योरीज हैं, मैं उनको ना ही आ, सही कहता हूँ ना ही गलत, वो उनकी अपनी थ्योरीज हैं। हमें शास्त्र के अनुसार चलना चाहिए। शास्त्र साफ कहते हैं सबसे अच्छा सोना, फिर रजत यानी कि सिल्वर, फिर तांबा और उसके बाद लोहा। तो इसी बेसिस पर सारा मूर्ति निर्धारण या फिर पाया निर्धारण होता है। अब किस तरह से आपके गोचर पर इसका प्रभाव रहेगा, देखिए गोचर अलग चीज़ है, पाया निर्धारण अलग चीज़ है। अगर गोचर आपका अच्छा है और पाया आपका स्वर्ण का आ गया, चांदी का आ गया, यानी कि वो गोचर आपके लिए और फलकारी होगा, क्योंकि अभी गोचर की स्थिति भी बदलेगी शनि महाराज की, वो वापस मकरस्थ हो रहे हैं। इसी तरह से अगर गोचर बहुत अच्छा है लेकिन पाया आपका तांबे का आ गया या लोहे का आ गया, तो वहाँ पर थोड़े से उसके रिजल्ट नेगेटिव हो जाएंगे। नेगेटिव गोचर है, पाया सोने का आ गया, तो जो गोचर का रिजल्ट है वो थोड़ा बहुत बेटर हो जाएगा। तो इस तरह से निर्धारण करके हमें देखना पड़ेगा कि क्या प्रभाव रहेगा प्रत्येक राशि पर। Jyotish में बहुत सारे फैक्टर्स लेने पड़ते हैं, तभी किसी एक नतीजे पर पहुंचा जा सकता है। हर राशि के साथ एक उपाय भी बताऊंगा जिसके करने से ये जो आपके लिए पाया बन रहा है, आपका जो भी बनेगा उसके फल अच्छे होंगे, नकारात्मक फल हैं तो उसमें कमी आएगी। तो शुरुआत करते हैं शनि के पाया निर्धारण का राशिफल का या फिर मूर्ति निर्णय के राशिफल का Mesh Rashi के साथ। शुरुआत करते हैं मेष के साथ। मेष के लिए जब Shani Rashi Parivartan करेंगे उस समय चंद्रमा आपकी चंद्र राशि से नवम भाव में गोचर कर रहे होंगे, इसलिए आपका रजत यानी कि चांदी का पाया बनता है। और अगले छः महीने तक यानी कि जनवरी तक शनि महाराज इसी पाए पर सवार होकर आपको फल देंगे। आपके लिए क्योंकि चांदी का पाया बनता है, मैंने बताया कि चांदी का पाया भी बहुत शुभ होता है, दूसरे नंबर का होता है, तो आपके लिए ये बहुत ही शुभ संकेत है। भाग्य में वृद्धि अवश्य होगी, साहस में वृद्धि अवश्य होगी, आध्यात्मिकता की तरफ जाएंगे और उसमें भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसके साथ ही कई यात्राएं आप इस छः महीने में करेंगे जिसमें से कई आध्यात्मिक यात्राएं भी होंगी। घर में थोड़ा माहौल आपका अच्छा बनेगा।
करियर में भी आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली है, लेकिन एक चीज़ है जो इसका थोड़ा बहुत नकारात्मक प्रभाव हो सकता है, वह ये होगा कि प्रॉपर्टी को लेकर कुछ इश्यूज आपके बन सकते हैं। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टीज़ का कुछ इशू इसमें ज़्यादा दिख रहा है। जो लोग देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे बहुत समय से Mesh Rashi के, और उनको कोई सफलता नहीं मिल रही थी या कोई उनको आइडिया ही नहीं मिल रहा था कि किस तरह से अपने बाहर की जर्नी को, फॉरेन जर्नी को या फॉरेन सेटलमेंट को, फॉरेन जॉब को प्लान आउट करें, उनके लिए भी ये छः महीने का समय बहुत अच्छा रहेगा। आपको ना केवल आइडिया मिलेगा, आपको कुछ बहुत अच्छे रास्ते भी मिल सकते हैं देश से बाहर जाने के। जैसा मैंने कहा, घर में संबंधों में सुधार आएगा, लेकिन फिर भी थोड़ा आपका ईगो ज़्यादा रहेगा। स्पेशली यदि आपका समय अच्छा चल रहा है, आपकी दशा अच्छी चल रही है, तो इस समय आपका ईगो भी ज़्यादा रहेगा और उसके कारण कुछ संबंधों में विकार अवश्य आ सकते हैं। जहाँ तक शादीशुदा ज़िंदगी का सवाल है, वहाँ पर थोड़ी दूरियाँ अवश्य आएंगी और वो भी, उसमें भी ईगो एक बहुत मेन पार्ट प्ले करेगा। इसके साथ ही प्रायोरिटीज़ सेट नहीं हो पाएंगी। आप ज़्यादा ध्यान दूसरी चीज़ों में देंगे, अपने लाइफ पार्टनर को थोड़ा इग्नोर करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि जानबूझ के करेंगे, पर और कई चीज़ें आपको घेरे रखेंगी, लेकिन क्योंकि आपके life partner left out feel करेंगे, उनको लगेगा कि आप उनको इग्नोर कर रहे हैं, यही एक मेन कारण रहेगा कि आपके बीच में थोड़ी दूरियां आएंगी इस पाए के कारण, यानी कि जो चंद्र चांदी का पाया आपका शनिदेव द्वारा बन रहा है। ओवरऑल आपके लिए जो चांदी का पाया बनेगा बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है, जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए तो और भी अच्छा है। यदि आप नई जॉब ढूंढ रहे थे, अचानक से 12 जुलाई के बाद आपको कुछ ना कुछ अच्छा रिजल्ट इस संदर्भ में मिल सकता है। अचानक से सर्कमस्टांसेस आपके फेवर में जाएंगे और आप देखेंगे आपको कोई बहुत ही अच्छी जॉब 12 जुलाई के बाद, खैर लंबा समय है छः महीने का, लेकिन कुछ ना कुछ पॉजिटिव 12 जुलाई के आसपास ही दो तीन हफ्ते के अंदर ही आपको प्राप्त हो जाएगा। खर्चा थोड़ा बढ़ेगा, खर्चे को लेकर थोड़ा आपको अपने ऊपर संयम लगाना पड़ेगा, क्योंकि इस समय में खर्चा थोड़ा कंट्रोल करना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। स्पेशली दान पुण्य काफ़ी करेंगे, लोगों की सहायता काफ़ी करेंगे, जो कि अच्छी चीज़ है, लेकिन उसमें कभी-कभी अपनी सीमा भूल जाएंगे। तो ओवरऑल आपके लिए ये जो चांदी का पाया बन रहा है शनिदेव द्वारा छः महीने के लिए अत्यंत लाभकारी है। इसका लाभ उठाइएगा। स्पेशली कार्य क्षेत्र में तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। एक उपाय जो आपको करना है, आपको किसी भी शनि मंदिर में जाकर दो सरसों के तेल के दिए शनिदेव को अर्पण करने हैं और हर दिए में एक एक आपको जायफल डालना है। फिर वहाँ बैठकर आपको ओम नीलांजन समाभासम, ये जो मंत्र है शनिदेव का, इसका आपको 108 बार जाप करना है। ये उपाय कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। ये जो पीरियड है जिसमें शनिदेव आपके लिए चांदी का पाया बना रहे हैं। चलते हैं टॉरस की तरफ। टॉरस के लिए जब ये शनि महाराज Rashi Parivartan करेंगे तो चंद्रमा उस समय आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे होंगे, इसलिए आपका लोहे का पाया बनता है। लोहे का पाया है तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स तो आएंगी। ये पूरा छः महीना वैसे तो ठीक रहेगा, लेकिन कहीं कहीं पर अनिश्चितता बहुत घेरेगी, क्योंकि चंद्रमा है तो सबसे पहले चंद्र राशि से हम देख रहे हैं तो सबसे पहले आपके मस्तिष्क पर इसका प्रभाव पड़ेगा, आपके मन स्थिति पर। अनिश्चितता का अनिश्चितता का भाव आपको बहुत घेर कर रखेगा। अनस्टेबल माइंड रहेगा आपके कई जगह पे। बड़े निर्णय लेने से बहुत डरेंगे। वैसे स्थिर स्वभाव की राशि है, लेकिन इस समय में आप देखेंगे कि थोड़ी अस्थिरता आपके जीवन में अवश्य आएगी। मैं ये नहीं कह रहा पूरा छः महीने ऐसे जाने वाला है, लेकिन बीच बीच में इसके रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। पैसों को लेकर थोड़ी अनिश्चितता रहेगी। पैसा आएगा तो भी उससे बहुत सुख की प्राप्ति नहीं होगी और अचानक से कहीं पे पैसा आपका खर्च भी हो सकता है, क्योंकि लोहे का पाया है, ये आपसे मेहनत बहुत करवाएगा। उसके रिजल्ट भले ही आपको अभी ना मिले, लेकिन मेहनत करने के लिए रेडी हो जाइएगा। ये जो लोहे का पाया बनता है, इसमें रिजल्ट इस समय में नहीं मिलते। आगे चलकर जब दोबारा शनि आपके लिए कुंभ में आ जाएंगे, हो सकता है उसके अच्छे रिजल्ट मिल जाएं, लेकिन इस समय तो छः महीने में तो आपसे ये जो पाया है लोहे का, ये बहुत सारे काम करवाने वाला है, इसके लिए रेडी रहिएगा। आध्यात्मिकता की तरफ अवश्य जाएंगे, लेकिन वो तब जाएंगे जब हर तरफ से हार जाएंगे, जब हर तरफ से आपको ये लगने लगेगा कि भाई अब तो कुछ नहीं हो सकता, तो उस केस में थोड़ा आप आध्यात्मिकता की तरफ जाएंगे और फिर वहाँ से आपको थोड़े सुख की अनुभूति होगी। पैसे आएंगे लेकिन रुक रुक के आएंगे। आप देखेंगे इस समय में कई जगह पर आपका पैसा रुक भी सकता है, स्पेशली यदि आप फाइनेंस का काम करते हैं जिसमें कैश में बहुत डीलिंग होती है, सामान आ गया उसके बाद पैसा बाद में आता है, या सामान दे दिया उसके बाद पैसा वापस आप मांगते हैं अपने जो भी आपके क्लाइंट्स हैं, तो वहाँ पर पैसा थोड़ा रुक सकता है। किसी ने पैसा लिया हुआ था, बोला हुआ था कि भाई इस महीने लौटा देंगे, वहाँ पे भी पैसा रुक सकता है। तो पैसे का जो फ्लो है उसमें थोड़ी अनस्टेबिलिटी रहेगी। इसके साथ ही आपकी थोड़ी अपने दोस्तों से, अपने भाई बहनों से भी दूरी इस समय में आपको देखने को मिल सकती है। सब जैसा मैंने कहा, चंद्र राशि को देखते हैं तो सबसे पहला बदलाव आपकी मानसिकता में आएगा। आप थोड़े से अनसोशल हो जाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम बंद कर देंगे लोगों से मिलना, लेकिन सपोज़ आप पहले हफ्ते में तीन बार लोगों से मिलने जाते थे, सोशल सर्कल बड़ा था, धीरे धीरे कर कर आपका सोशल सर्कल इस छः महीने में कम होता जाएगा, क्योंकि आप थोड़े से अपने अंतर मन को जानने की कोशिश करेंगे और ये भी बहुत अच्छा होता है। यदि आप जॉब करते हैं तो ये समय है अपने जॉब के लिए कुछ नया सीखने का, थोड़ा कॉम्पिटिटिव रहने का, क्योंकि आपको कंपटीशन हर तरफ से मिलेगा। क्या आप उस कंपटीशन को एक चैलेंज की तरह एक्सेप्ट कर कर आगे बढ़ पाएंगे? यदि आपने वैसा किया तो आपके लिए ये जो लोहे का पाया है ये एटलीस्ट कार्य क्षेत्र में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देके अवश्य जाएगा। तो मिला जुला सा दिख रहा है आपके लिए लोहे का पाया। उपाय क्या करना है, आपको भैरव मंदिर में जाकर दो नारियल अर्पण करके आने हैं और साथ ही में वहाँ पे कुछ दक्षिणा भी दे के आइएगा। ये आप 12 जुलाई को ही कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट अवश्य मिलेगा। करते हैं जेमिनाई मिथुन की। आपके लिए जब शनि का Rashi Parivartan होगा उससे उस समय चंद्रमा आपके सप्तम में गोचर कर रहे होंगे चंद्र राशि से, इसलिए आपका तांबे का पाया बनता है। अब तांबे का पाया बहुत बुरा नहीं होता, लेकिन ये बहुत मेहनत करवाने वाला पाया होता है। लोहे के पाए में भी मेहनत बहुत करनी पड़ती है, लेकिन उसके रिजल्ट भी अच्छे नहीं मिलते। तांबे के पाए की विशेषता ये है कि यदि आप इस समय में प्रयास करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आपको उसके रिजल्ट इसी कालखंड में मिल जाएंगे, यानी कि छः महीने में ही। लोहे में इसके विपरीत होगा, आप बहुत मेहनत करेंगे छः महीने में रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे, उसके बाद शायद मिल जाए। लेकिन ये जो तांबे के पाए के आपके छः महीने हैं, इसमें आपको मेहनत के रिजल्ट अवश्य मिलेंगे। अगर आप पब्लिक डीलिंग में काम करते हैं, आपके लिए ये जो छः महीने हैं बहुत अच्छे रहने वाले हैं, क्योंकि आपकी इमेज थोड़ी बेटर हो सकती है। वह लोग जो पॉलिटिक्स में एंटर करना चाहते हैं, कुछ सोशल वर्क में एंटर करना चाहते हैं, उनके लिए छः महीने गोल्डन पीरियड है। मेहनत करेंगे आप अपना नाम बना पाएंगे। जो लोग पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं उनको पता है, कई लोग होते हैं पॉलिटिक्स में, वो स्टार्टिंग पॉलिटिक्स में जो पोजीशन पे एंटर करते हैं पूरी लाइफ ऑलमोस्ट उसी में बिता देते हैं, लेकिन किसी का समय अच्छा आया, उसका नाम बन गया, वही आगे जा पाता है। इसलिए वह Mithun Rashi के जातक जो पॉलिटिक्स में, सोशल वर्क में अपना नाम बनाना चाहते हैं, उनके लिए छः महीने का पीरियड गोल्डन पीरियड है। मेहनत करते रहिए, आपको बहुत अच्छे परिणाम उसके अवश्य प्राप्त होंगे। करियर में थोड़ी बाधाएं अवश्य आएंगी। जैसा मैंने कहा मेहनत होगी तो आप देखेंगे कि कई उलझनें 12 जुलाई के बाद आपके कार्य क्षेत्र में अपने आप आ जाएंगी। जो चीज़ें बहुत सरलता से हो जाती थी वो भी अब असरल हो जाएंगी, सहजता से हो जाती थी वो भी अब असहज हो जाएंगी।
कुछ समय के लिए चीज़ें चलेंगी, लेकिन यदि आपने मेहनत करी, यदि आपने उनको एक चैलेंज की तरह एक्सेप्ट किया अपने कार्य क्षेत्र में आने वाली हर उलझन को, आप उसको बहुत अच्छी तरह से सुलझाकर आगे बढ़ पाएंगे। इवन पर्सनल लाइफ में भी ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। पर्सनल लाइफ मैं रिलेशनशिप के हिसाब से भी कह रहा हूँ और आपकी अपनी पर्सनल ग्रोथ के हिसाब से भी कह रहा हूँ। आपको लगेगा कि आप कहीं पिछड़ गए हैं, और जब ये भावना व्यक्ति में आ गई और उसको समझ आ गया तो वो आगे बढ़ जाएगा, क्योंकि जिसमें कंटेंटमेंट की भावना आ गई, जिसमें ये भावना आ गई कि भाई अब तो हमने बहुत कुछ कर लिया, उसकी ग्रोथ उसी समय से बंद हो जाती है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये मेहनत करने वाला पाया होता है, आप उसको कितना समझ कर आगे बढ़ पाते हैं ये आपके ऊपर है। लाभ उठाइएगा इस तांबे के पाए का, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट इसके अवश्य मिलेंगे। पैसे, धन की प्राप्ति तो आपको अवश्य होने वाली है। स्पेशली यदि आप मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं, आप किसी इंडस्ट्रियल वर्क से जुड़ा कुछ काम करते हैं, तो ये छः महीने आप काफ़ी पैसा कमा सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए ये ठीक ठाक सा रहेगा। जो स्टूडेंट्स किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे उनको तो अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, लेकिन जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं टेंथ के नीचे, ट्वेल्थ के नीचे के, उनको थोड़ी बहुत परेशानी 12 जुलाई के बाद आएगी ध्यान केंद्रित करने में, क्योंकि ध्यान थोड़ा इन उन जगहों पे जाएगा जहाँ पे एक स्टूडेंट्स का नहीं जाना चाहिए। मैरिड लाइफ पर इसका बहुत अच्छा प्रभाव नहीं रहेगा। मैरिड लाइफ में दूरियां अवश्य आएंगी, ईगो क्लैशेस होंगे, एक दूसरे की बातें नहीं समझ पाएंगे, एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे, और जब ऐसा होता है तो प्रॉब्लम्स अवश्य बढ़ती हैं। तो मिला जुला सा प्रभाव दिख रहा है आपके लिए शनि महाराज के इस तांबे के पाए का। उपाय क्या करना है? दो उपाय हैं इसमें। आपको भैरव मंदिर जाना है, काली मंदिर जाना है। भैरव मंदिर में आपको एक मीठे पान का भोग लगाना है भैरव जी को। काली मंदिर में जाकर आपको एक नारियल का भोग लगाना है। साथ ही में भैरव मंदिर में दो सरसों के तेल के दिए भी जला के आइएगा। ये उपाय कर लीजिएगा, आपके लिए जो तांबे का पाया बन रहा है ये बहुत अच्छे रिजल्ट। आप चलते हैं कर्क की तरफ। कैंसर के लिए जब शनि महाराज गोचर करेंगे, अपना Rashi Parivartan करेंगे, तो चंद्रमा रहेंगे उनके छठे भाव में, और इसीलिए आपका बनता है स्वर्ण का पाया, यानी कि सोने का पाया। एक छः ग्यारह में जब चंद्रमा रहते हैं Rashi Parivartan के समय चंद्र राशि से, तो स्वर्ण का पाया बनता है। नाम से ही स्पष्ट है, सोने का पाया। तो आपके लिए तो ये जो छः महीने हैं ये बहुत उत्तम रहने वाले हैं।
जो परेशानियां आपको घेर के रखी हुई थी, इन छः महीनों में उनमें से कई परेशानियां कम हो जाएंगी। जो रुकावटें आ रही थी वो दूर हो जाएंगी। पैसे के संबंध में प्रॉब्लम्स आ रही थी वो दूर हो जाएंगी। बहुत अच्छा पाया बन रहा है आपके लिए। इसका लाभ आपको उठाना है, किस तरह से उठाना है। देखिए, शनिदेव हैं तो मेहनत तो करवाएंगे। स्पेशली अगर गोचर की बात करें, क्योंकि आपके लग्न को ही देखेंगे सप्तम में बैठकर, तो आपको मेहनत तो बहुत करनी पड़ेगी, लेकिन क्योंकि पाया बहुत अच्छा है तो उसके मेहनत के आपको रिजल्ट कई गुना मिल सकते हैं। जैसा मैंने कहा, रुकावटें दूर होंगी। इससे पहले हो सकता है कुछ चिंताएं आपके जीवन में चल रही हों 12 जुलाई से पहले, उन सब चिंताओं में भी आपको कुछ अच्छे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, यानी कि कई चिंताएं आपकी दूर होंगी। करियर के लिए सबसे अच्छा समय है ये, क्योंकि शनि महाराज खुद सप्तम में गोचर कर रहे हैं, यानी कि दसवें से दसवां, और जब मूर्ति निर्णय हो रहा है तो चंद्रमा को भी देखते हैं, वो छठे में होंगे इस समय आपका, इसलिए स्वर्ण पाया बन रहा है। तो करियर में एकदम उछाल आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि चंद्र राशि है तो आपकी मानसिकता भी बदलेगी और आप अपने करियर में, अपने कार्य क्षेत्र में बहुत एक्टिव हो जाएंगे। ये छः महीने में आपके अंदर ये जज्बा रहेगा कि नहीं, अब कुछ करना है, अब रुकना नहीं है। और कुछ भी शुरुआत होती है तो उसका जो इनिशिएशन होता है वो अपने मस्तिष्क से ही होता है, अपने थिंकिंग से ही होता है। तो थिंकिंग में चेंज आएगा, जिसके कारण करियर में आपको अच्छा रिजल्ट अवश्य देखने को मिलेगा। फैमिली से दूर हो जाएंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि लड़ाई हो जाएगी, लेकिन हो सकता है कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस बने कि या तो आपको समय ही नहीं मिले अपने फैमिली से बात करने का, क्योंकि इतने बिजी हो गए हैं। दूसरा, हो सकता है कि आपको कुछ समय के लिए स्थान परिवर्तन भी करना पड़े, जिसके कारण भी आप फैमिली से दूर हो सकते हैं। कुछ प्रॉपर्टी के इश्यूज़ आपको तंग कर सकते हैं। सपोज़ आपने कोई प्रॉपर्टी बनाई थी, वहाँ पे कोई इशू हो गया, आपने किसी बिल्डर से ली थी, वहाँ पे कुछ इशू हो गए, तो ये सब चीज़ें थोड़ा बहुत तंग कर सकती है। लेकिन ओवरऑल आपकी मानसिकता में चेंज आएगी, एक मैच्योरिटी का लेवल आपके अंदर आ जाएगा जो आपको कई जगह पर सहायता अवश्य करेगा। तो ओवरऑल तो आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। अच्छा, एक और चीज़, आध्यात्मिक होंगे, पूजा पाठ की तरफ ध्यान जाएगा और भाग्य आपका बहुत जगह साथ देगा। यदि इससे पहले भाग्य का साथ नहीं मिल रहा था कई जगह पर, ये छः महीने में भाग्य का बहुत साथ मिलने वाला है, क्योंकि जैसा मैंने शुरू में बताया, सोने का पाया है, इसको आपको, इस समय को आपको हाथ से जाने नहीं देना। आपको उपाय क्या करना है, भैरव मंदिर में जाइएगा, किसी भी मिष्ठान का भोग लगा के आइएगा भैरव जी को। काली मंदिर में जाकर एक नारियल अर्पण करके आइएगा। ये उपाय कर लीजिएगा 12 जुलाई को, आपके लिए ये जो सोने का पाया है ये आपको चमकने वाले अनुभव अवश्य देगा। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए जब Shani Rashi Parivartan करेंगे तो चंद्रमा उस समय रहेंगे आपके पंचम स्थान में।
यानी कि धनु में, इसलिए आपका बनता है चांदी का पाया, यानी कि रजत पाया, क्योंकि दो पाँच नौ में यदि चंद्रमा होते हैं तो बनता है चांदी का पाया। चांदी का पाया जैसा मैं शुरू में बता चुका हूँ कि सोने से थोड़ा नीचे होता है, तो इसके अच्छे ही प्रभाव आपको मिलेंगे। बहुत ऊर्जात्मक और सकारात्मक आप फील करेंगे। यदि इससे पहले, क्योंकि देखिए शनि महाराज थोड़ा सा लियो के लिए, सिंह के लिए अच्छे प्रभाव नहीं देते। आप लोग जानते होंगे कि सिंह के स्वामी हैं सूर्य और जो शनि है उनके साथ उनके अच्छे संबंध नहीं है। बाप बेटे का संबंध है, लेकिन वैसे जो उनके आपसी संबंध है वो अच्छे नहीं हैं, इसीलिए बहुत अच्छा रिजल्ट उनको नहीं देते। हो सकता है पिछले कुछ समय से प्रॉब्लम्स आ रही हों, लेकिन अब उन प्रॉब्लम्स में काफ़ी हद तक कमी आएगी। क्यों? क्योंकि आपकी अपनी मानसिकता बदल जाएगी, आप सकारात्मक हो जाएंगे। और जब व्यक्ति ये ठान लेता है कि भाई समय भले ही बुरा हो, मैंने उस समय को बदलना है, तो आप खुद देखेंगे कि बहुत हद तक चीज़ें बदलती ही हैं। आपके लिए ऊपर से चांदी का पाया बन रहा है, विल पावर स्ट्रांग होंगी, क्लैरिटी थिंकिंग में आएगी, क्रिएटिविटी अपने बेस्ट लेवल पे रहेगी। यदि आप कुछ क्रिएटिव फील्ड में हैं तो, तो ये छः महीने आपके हैं, आप कुछ ना कुछ बहुत अच्छा करेंगे। मार्केटिंग में है, एडवर्टीजमेंट में है, इन इंडस्ट्रीज़ में है, मीडिया में है, सोशल मीडिया से जुड़ा काम करते हैं, फिल्म लाइन में है, इन सब में से कुछ भी आप करते हैं जिसमें क्रिएटिविटी होती है, ये छः महीने आपके हैं, इसमें आप आगे अवश्य बढ़ेंगे। थोड़ा एग्रेशन ओवरऑल आपके अंदर ज़्यादा रहेगा, वैसे भी अग्नि तत्व की राशि है, ज़्यादा होता है एग्रेशन, इस समय उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी। इसके कारण क्या होगा कि आपके संबंध कई लोगों से बिगड़ेंगे। जो पहले आपके दोस्त थे वो आपको खुद दुश्मन लगने लग जाएंगे, उनकी गलती नहीं होगी, लेकिन आपके अंदर गुस्सा ज़्यादा रहेगा, इसलिए ये चीज़ होगी। किसी एक पर्टिकुलर चीज़ में इतना घुस जाएंगे कि आपको बाकी सारी चीज़ों से नाता तोड़ना पड़ेगा। अब ये क्या हो सकता है, या पैसा हो सकता है, करियर हो सकता है, अब कुछ भी हो सकता है। एडिक्टेड हो जाएंगे एक तरह से किसी चीज़ को लेकर, और उसके कारण आपके कई लोगों से दूरियां अवश्य आ, आ, देखने को मिलेंगी। जो लोग देश से बाहर जाना चाहते हैं उनके लिए थोड़ी रुकावटों के बाद कुछ ना कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ अवश्य प्राप्त होगी। एक चीज़ तो है कि इस समय में आप अपनी हॉबीज़ पर बहुत ध्यान देंगे। जैसा मैंने कहा क्रिएटिव रहेंगे, उस क्रिएटिविटी का आप अपने हॉबीज़ में बहुत उपयोग कर सकते हैं। अपनी हॉबीज़ को इतना निखारिए कि जब ये Rashi Parivartan दोबारा करेंगे शनि महाराज अगले साल जनवरी में, तब आप उस हॉबीज़ से ही कुछ पैसा कमा पाएँ। मैं हमेशा कहता हूँ हॉबीज़ रखिए और उन हॉबीज़ को इतना निखारिए कि वो आपका सेकंड सोर्स ऑफ इनकम बन जाए, और ये करने के लिए आप बहुत हद तक सक्षम रहेंगे इन छः महीनों में। लव लाइफ पर थोड़ा नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, दूरियां आएंगी, नया रिलेशनशिप स्टार्ट होते होते कई बार रह जाएगा। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं मानसिक तौर पर दूरियां आएंगी।
वैवाहिक जीवन पर इसका थोड़ा बहुत असर, अच्छा असर पड़ सकता है। यदि मानसिकता नहीं मिलती थी इससे पहले, इन छः महीने में थोड़ा बहुत आप सेम पेज पे आ जाएंगे और आपकी मानसिकता कई जगह पर मिलेगी। स्टूडेंट्स के लिए ठीक ठाक सा रहेगा, ध्यान नहीं केंद्रित कर पाएंगे क्योंकि मैंने कहा जैसे ऊर्जात्मक रहेंगे। अब स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है, यूजुअली सारे यंग होते हैं, ऊर्जा वैसे ही ज़्यादा होती है। अब ये जब चांदी का पाया बन रहा है, ऊर्जा और आ जाएगी। अगर उस ऊर्जा को आपने सही जगह पर लगाया तो तो ठीक है, वरना वो ऊर्जा ही आपको किसी गलत जगह पर लेके जाएगी। तो ओवरऑल आपके लिए मिला जुला सा दिख रहा है। ये जो पाया निर्धारण है, यानी कि चांदी का पाया बनेगा, ज़्यादा सकारात्मक प्रभाव है, थोड़े बहुत नकारात्मक प्रभाव भी है। शेयर मार्केट से पैसा काफ़ी कमा सकते हैं। उपाय क्या करना है, आपको किसी भी भैरव मंदिर में जाकर ग्यारह सरसों के तेल के दिए भैरव जी को समर्पित करने हैं और एक नारियल भी अर्पण करना है। ये कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। चलते हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आपके लिए जब Shani Rashi Parivartan करेंगे तो चंद्रमा आपकी चंद्र राशि से कर रहे होंगे चौथे स्थान में गोचर, चार आठ बारह में गोचर होता है तो लोहे का पाया बनता है। लोहे का पाया बहुत अच्छा नहीं होता। सबसे पहला इंपैक्ट इसका आपकी फैमिली लाइफ पर पड़ेगा। फैमिली लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी, आप थोड़ा उनसे दूर महसूस करेंगे, आपको लगेगा कि वो आपको नहीं समझते, उनको भी यही लगेगा कि आप उनको नहीं समझते। ये जो मतभेद है ये बढ़ेगा और इसके कारण फैमिली में प्रॉब्लम्स आएंगी। ज़्यादा एक दूसरे से बातचीत करने का मन नहीं करेगा, दूरियां आ जाएंगी एक दूसरे के बीच में। घर में थोड़ा उच्चाट सा माहौल रहेगा और जब घर में माहौल अच्छा नहीं होता तो यूजुअली उसका एक नकारात्मक प्रभाव हर चीज़ पर पड़ता है। आपने खुद देखा होगा अपने लाइफ में, कभी-कभी प्रोफेशनली सब कुछ अच्छा चलता है लेकिन घर में अच्छा नहीं चल रहा होता। तो भले ही आप अच्छा कमा रहे हों, आपका स्टेटस बहुत अच्छा हो प्रोफेशनली, लेकिन जब घर में आनंद ही नहीं है तो वो पैसा और वो पावर किस काम की। ऐसा ही कुछ थोड़ा बहुत आपको अनुभूति होगी कि घर में थोड़ा माहौल अच्छा नहीं रहेगा 12 जुलाई के बाद। आपकी मदर के लिए अच्छा नहीं रहेगा, आपकी माता जी को थोड़ी हेल्थ प्रॉब्लम्स अचानक से बढ़ जाएंगी। ऑलरेडी कुछ उनको हेल्थ इश्यूज चल रहे थे, उसमें भी थोड़ी बढ़ोतरी होगी, तो उनका आपको ध्यान रखना है। आप थोड़े अनसोशल हो जाएंगे, ज़्यादा लोगों से आपका बातचीत करने का मन नहीं करेगा। आपकी थिंकिंग थोड़ी इंट्रोवर्ट सी हो जाएगी। आप, मैं गलत नहीं कह रहा, इंट्रोवर्ट लोग बहुत क्रिएटिव होते हैं, लेकिन जो इस समय आप इंट्रोवर्ट बनेंगे वो लोगों से बचने के लिए बनेंगे, आपका लोगों से बात करने का बिल्कुल ही मन नहीं करेगा और ये कई जगह पर होने वाला है। अब अगर आपका काम ऐसा है जहाँ पे आपको लोगों से मिलना होता है, पब्लिक डीलिंग होती है, तो वहाँ पर तो ये नकारात्मक प्रभाव देगा। लेकिन अगर आप किसी क्रिएटिव फील्ड में हैं, वहाँ पे तो अगर आपको ऐसा मौका मिल गया, आप इंट्रोवर्ट रह के कुछ ना कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो मिला जुला है ये, ये आपकी इंडिविजुअल लाइफ पर है कि वो किस तरह का प्रभाव देता है।
इसके साथ ही पैसा तो आपके पास आएगा, लेकिन क्योंकि लोहे का पाया है वो एक स्टेबल फॉर्म में नहीं आएगा। अचानक से बहुत सारा पैसा आ गया, फिर वेट कर रहे हैं कि पैसा कब आएगा, कुछ डिले हो गया, तो जब पैसा कंटिन्यूस फॉर्म में नहीं आता तो व्यक्ति थोड़ा परेशान तो होता ही है। वाणी में बहुत कटुता आएगी। इस वाणी की कटुता को कंट्रोल करके रखिएगा, वरना इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके हर चीज़ पर पड़ेगा। लव लाइफ के लिए बहुत अच्छा नहीं है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी। मैरिड लाइफ में भी इसके नेगेटिव प्रभाव देखने को मिलेंगे। दोनों ही जगह मानसिकता नहीं मिलेगी। कभी-कभी एक दूसरे के जो पार्टनर हैं, पार्टनर या लाइफ पार्टनर, वो आपको दुश्मन की तरह लगेंगे और ये भी चीज़ बहुत परेशान करने वाली है आपको आपके लव लाइफ में या मैरिड लाइफ में। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि एक अनिश्चितता रहेगी। जॉब छोड़ने का मन करेगा, मन करेगा कि चेंज ही कर दे, फील्ड ही चेंज कर दे। ये डिसीजन आप तभी लीजिएगा जब आपको पूरी श्योरिटी हो कि ये चीज़ आपको कुछ नकारात्मक प्रभाव नहीं देगी। बिजनेस के लिए अच्छा रहेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए इसमें अचानक से कुछ बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। तो ये जो लोहे का पाया है ये मिला जुला सा प्रभाव दे रहा है आपको। मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, शायद उसके अच्छे रिजल्ट ना मिले, लेकिन फिर भी छः महीने का समय है, कोई बहुत बड़ा लंबा समय नहीं है। कोशिश कीजिएगा कि इसको जितनी सरलता से पार किया जाए उतना आप कर सकें। उपाय क्या करना है आपको, किसी भी काली मंदिर में जाकर दो तरह की मिठाई कोई भी काली माता को अर्पण करनी है और एक मीठा पान भी अर्पण करके आइएगा। ये कर लीजिए, आपके लिए ये जो पाया है, लोहे का पाया, ये नकारात्मक प्रभाव कम देगा और थोड़ी सकारात्मकता बढ़ेगी। आते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। आपके लिए जब Shani Rashi parivartan करेंगे तो चंद्रमा उस समय रहेंगे तीसरे स्थान में। इस तरह से आपका बनता है तांबे का पाया यानी कि ताम्र पाया। तांबे का पाया जैसे मैं शुरू में बता चुका हूं कि तीसरे नंबर पे आता है। ये जब स्थिति बनती है तो मेहनत ज़्यादा होती है, लेकिन उसके रिजल्ट भी मिलते हैं। लोहे के पाए में मेहनत होती है, रिजल्ट शायद नहीं मिल पाए, लेकिन तांबे का पाया की एक अच्छी क्वालिटी ये है कि यदि आप मेहनत करते हैं तो उसके रिजल्ट भी आपको इसी छः महीने में देखने को मिल जाएंगे। बहुत साहसी रहेंगे आप, उसमें कोई दो राय नहीं है। और इस साहस के चलते भी आप बहुत कुछ अच्छा अपने लिए अर्जित कर पाएंगे। जो घर में प्रॉब्लम्स आ रही थी, घर में दिक्कतें आ रही थी, सपोज़ कि आपके घर में माहौल अच्छा नहीं था, कुछ लोगों में दूरियां थी, आपकी किसी से लड़ाई हो गई थी, मतभेद हो गए थे, उन सबको सॉल्व करने के लिए छः महीने सबसे अच्छे हैं। आप जितना प्रयास करेंगे कि चीज़ों को सॉल्व कर लें, आप देखेंगे, जैसा मैंने कहा कि एफर्ट्स के अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, तो इन छः महीनों में आपको उन एफर्ट्स के अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। बहुत समय से आपके घर में प्रॉब्लम चल रही थी कि बात नहीं हो रही थी लोगों के बीच में, प्रॉब्लम्स चल रही थी, उन सबको सुलझाने के लिए इन छः महीनों से अच्छा टाइम आपको नहीं मिलने वाला। इसका फ़ायदा उठाइएगा। आपको प्रॉपर्टी इश्यूज कुछ तंग कर सकते हैं। कुछ आपने प्रॉपर्टी कहीं खरीदी हुई थी, वो उसका पोजेशन नहीं मिल रहा, या कुछ ना कुछ चीज़ें आपको प्रॉपर्टी के संबंध में इन छः महीने में तंग अवश्य करेंगी। अपनी हॉबीज़ पर ध्यान दीजिएगा। अपनी हॉबीज़ को निखारने का समय है। आपका कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ेगा और उसके कारण भी आपको कई जगह पर मदद मिलेगी, पर्सनल, प्रोफेशनल, सोशल, हर लाइफ में। भाग्य पर ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, आप स्वावलंबी होकर सब कुछ करने का प्रयास करेंगे। आध्यात्मिकता की तरफ तो अवश्य जाएंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसमें ये नहीं कि आप किसी को ब्लाइंडली फॉलो करेंगे, गुरु नहीं तलाश करेंगे इस समय। आप आप समझने की कोशिश करेंगे और उसमें ये ज़्यादा दिख रहा है कि आप शास्त्र पढ़ेंगे, कुछ पढ़ेंगे, नॉलेज गेन करेंगे अध्यात्म के लिए, स्पिरिचुअलिटी के लिए, पूजा पाठ के लिए, धर्म के लिए, और उसको समझने का प्रयास करेंगे। और जब व्यक्ति उसको समझने का प्रयास करता है तो अपने आप उसके सेंसेस उसके लिए ओपन होते हैं और कुछ ना कुछ नया वो सीखता ही है। काफ़ी कॉम्पिटिटिव रहेंगे आप, हर चीज़ को एक चैलेंज लेकर आगे बढ़ेंगे, चैलेंज समझ कर आगे बढ़ेंगे। कार्य क्षेत्र में कुछ विघ्न आएंगे, नो डाउट, स्पेशली आपके कलीग्स की साइड से, और वो चीज़ आपके लिए कई जगह दिक्कतें उत्पन्न करेंगी। लेकिन जैसा मैंने कहा, ताम्र पाया है, मेहनत से पीछे नहीं हटेंगे तो भले ही आपके लिए कोई कितने भी ऑब्स्टिकल्स यहाँ पे खड़े कर ले, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। एक जो चीज़ नकारात्मक है वो मुझे लग रही है वह ये कि आप कई जगह पर अनसोशल हो जाएंगे और स्पेशली जब किसी पब्लिक गैदरिंग में जाएंगे तो आपका व्यवहार थोड़ा अलग सा हो जाएगा, कुछ ऐसा व्यवहार हो जाएगा कि लोगों को समझ नहीं आएगा आप कहना क्या चाहते हैं, या आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो थोड़ी अलग सी हो जाएगी। इस चीज़ पे काम कीजिएगा कि आप कोई गलत मैसेज, स्पेशली जब किसी पब्लिक गैदरिंग में हो, तो कोई गलत मैसेज आपकी बॉडी लैंग्वेज के थ्रू किसी के पास ना जाए। इस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा रहेगा, थोड़ा ध्यान 12 जुलाई के 2-3 हफ्ते तक हिला डुला रहेगा, लेकिन उसके बाद चीज़ें आपके लिए ठीक हो जाएंगी। खर्चा ज़्यादा होगा, खर्चे के लिए तैयार हो जाएगा। तो ओवरऑल ठीक ठाक सा दिख रहा है, मेहनत कीजिएगा, उसके अच्छे रिजल्ट अवश्य मिलेंगे। उपाय क्या करना है, आपको किसी भी कृष्ण मंदिर में जाकर कृष्ण जी को मिश्री और मक्खन का भोग लगाना है। इसके साथ ही गणेश मंदिर में जाकर या शिव मंदिर जहाँ पर गणेश जी स्थापित हैं, दुर्वा, फल और मिष्ठान इनका भोग लगाना है। ये दो उपाय कर लीजिएगा 12 जुलाई को या उसके एक दिन पहले, आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके लिए जब शनि परिवर्तन होगा तो चंद्रमा आपकी चंद्र राशि से दूसरे भाव में गोचर कर रहे होंगे। इस हिसाब से आपका बनता है चांदी का पाया, क्योंकि 2, 5, 9 में होते हैं चंद्रमा तो चांदी का पाया बनता है। चांदी का पाया दूसरे नंबर का है, अच्छा ही रिजल्ट मिलेगा। पैसा तो अवश्य आएगा। ये सबसे अच्छा प्रभाव इसका आपके फाइनेंशियल स्टेटस पर होगा। पैसे रुके हुए थे वापस आएंगे, इनकम के सोर्सेज बढ़ेंगे। इसके साथ ही इस समय में आपको आइडियाज़ बहुत अच्छे आ सकते हैं पैसा कमाने के लिए। मैं कई बार बता चुका हूँ अपने rashifal में कि या अपनी पुरानी वीडियोस में कि जो बिजनेस है वो आइडिया से चलते हैं। स्पेशली जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, उनके लिए गोल्डन पीरियड है। एंटरप्रेन्योर्स हैं, आपको इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रही थी, आपको इन्वेस्टर्स नहीं मिल रहे थे, एंजल इन्वेस्टर्स नहीं मिल रहे थे, आप सबको जो भी एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके लिए ये गोल्डन पीरियड है। आपको उस संदर्भ में कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर मिलेगा। आपको इन्वेस्टर्स मिलेंगे, अच्छे आइडियाज़ आएंगे, ना केवल आइडियाज़ आएंगे, आप उनको इम्प्लीमेंट और एग्जीक्यूट भी कर पाएंगे। Golden period for entrepreneurs, self employed, इनके पास रिसोर्सेज की कमी रहती है, ज़्यादा बजट नहीं होता, लेकिन आइडिया यदि अच्छा आ गया तो अपने सेल्फ एम्प्लॉयड को, अपनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को आप एक अलग लेवल पर लेके जा सकते हैं। तो आपके लिए भी ये जो चांदी का पाया बन रहा है ये बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। बिजनेस के लिए अच्छा है, जो लोग फाइनेंस से जुड़ा कुछ काम करते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है। काफ़ी साहसी रहेंगे और जो छोटी मोटी चीज़ें इससे पहले आपको विचलित कर रही थी उन चीज़ों से निकलकर कुछ बड़ा करने का प्रयास करेंगे। क्रिएटिव रहेंगे। मैं कई बार बता चुका हूँ, क्रिएटिव होते हैं vrishchik Rashi के जातक, क्योंकि इनकी क्रिएटिविटी थोड़ी अलग तरह की होती है। ये किसी एक चीज़ पर फोकस करते हैं फिर उसमें घुस जाते हैं और यूजुअली वो कोई क्रिएटिव ही फील्ड होती है और उसमें कुछ अच्छा अपने लिए कर लाते हैं। कभी-कभी उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा भी दे देते हैं, लेकिन इस समय दिख रहा है कि अपने क्रिएटिवनेस का आप कुछ ना कुछ अच्छा फ़ायदा उठाएंगे। मानसिकता बहुत क्लियर रहेगी और थिंकिंग का जो आपका होराइजन है वो बहुत एक्सपेंड हो जाएगा, यानी कि अलग-अलग सोच विचार आपके पास होंगे और उसका आप लाभ अवश्य उठा पाएंगे। यदि आप मार्केटिंग संबंधित कुछ कार्य करते हैं, समय अच्छा है। रिलेशनशिप के लिए समय अच्छा है, नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, आराम से सॉल्व हो जाएंगी। इवन शादी की तरफ आपका रिलेशनशिप बढ़ सकता है इन छः छः महीनों में।
वैवाहिक जीवन के लिए भी ये ठीक ठाक है, क्योंकि यदि अनस्टेबिलिटी आ रही थी आपके वैवाहिक जीवन में, इस चांदी के पाए के कारण वो अनस्टेबिलिटी बहुत हद तक दूर हो जाएगी। स्टूडेंट से एक चीज़ कहूँगा, जो स्पेशली कोई एग्ज़ाम्स दे रहे हैं बहुत समय से, देखिए अपना दूसरा ऑप्शन भी कोई खोल के रखिएगा, क्योंकि हो सकता है जिस एग्ज़ाम को आप दे रहे हैं वहाँ पे सफलता नहीं मिल रही, हो सकता है किसी और चीज़ में आप ट्राई करें, वहाँ पे आपको बहुत जल्दी सफलता मिल जाए। तो अपना प्लान बी सी डी तैयार रखिएगा। प्लान ए पे तो आप काम कर ही रहे हैं, प्लान बी प्लान सी ये भी आपके पास होना चाहिए। पैसा जैसे मैंने कहा बहुत आएगा, लेकिन पैसे को लेकर थोड़ा सा आपको सीरियस रहना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी उन चीज़ों पे पैसा खर्च कर देंगे जहाँ पे पैसा बचाया जा सकता है। अपने शौक़ पूरे करने पर बहुत पैसा खर्च करेंगे और जब ऐसा होता है तो कभी-कभी हम पैसा ज़्यादा खर्च कर देते हैं। तो ओवरऑल तो आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है, ये जो चांदी का पाया आपके लिए बन रहा है, इसका लाभ उठाइएगा। उपाय क्या करना है, आपको गणेश मंदिर जाकर गणेश जी को किसी भी किन्हीं भी तीन तरह के फूल अर्पण करने हैं, किसी भी तीन तरह के, साथ ही में दुर्वा उनको अर्पण करना है और दो तरह की मिठाई उनको, मिठाई का भोग लगाना है। ये उपाय कर लीजिएगा, आपके लिए ये जो चांदी का पाया है और निखर कर आपको फल देगा। चलते हैं धनु की तरफ। धनु के लिए जिस समय Rashi Parivartan होगा, चंद्रमा प्रथम स्थान में ही गोचर कर रहे होंगे, इसीलिए स्वर्ण यानी कि सोने का पाया बनता है। एक छः ग्यारह में जब चंद्रमा होते हैं Rashi Parivartan के समय तो आपका स्वर्ण पाया बनता है। सोने का पाया नाम से ही स्पष्ट होता है कि यह पाया आपके लिए अच्छा रहेगा। मैं समझता हूँ Dhanu Rashi के जातक थोड़े से परेशान चल रहे हैं। अग्नि तत्व की राशि है, शनि महाराज इनको बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं देते अपने गोचर में, अपने साढ़े साती में, और अभी दोबारा से एक तरह से टेक्निकली तो साढ़े साती चालू हो जाएगी, लेकिन इसमें डरने की बात नहीं है। मैंने वीडियो भी बनाया था कि जो धनु के लिए कैसा रहेगा ये जो Rashi Parivartan है। अब जो ये आपका पाया निर्धारण है, इसमें सोने का पाया आ गया, यानी कि ये जो दोबारा आपके लिए साढ़े साती आ रही है, ये कोई बुरा प्रभाव नहीं देगी, आपको अच्छा ही प्रभाव देगी। कई चीज़ें जो शनि महाराज आपसे छीन के ले गए थे, उनमें से कई चीज़ें आपको वापस भी करके जाएंगे, बल्कि अच्छी तरह से वापस कर, करके जाएंगे। फाइनेंशियली आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा, पैसा आएगा, पैसे के सोर्सेज बढ़ेंगे, आपकी पूरी मानसिकता में बदलाव आएगा, आपके कार्य करने की शैली में बदलाव आएगा, आपकी पूरी जीवन शैली में बदलाव आने वाला है, और नेगेटिव नहीं पॉजिटिव बदलाव। मैच्योरिटी के साथ आप आगे बढ़ेंगे, आपके हर कार्य में मैच्योरिटी झलकेगी। जहाँ पर छोटी-छोटी चीज़ों पे विचलित हो जाते थे, एंग्शियस हो जाते थे, एंग्जाइटी आपको घेर लेती थी, उन चीज़ों में भी आपको एक अच्छा बदलाव देखने को मिलेगा, सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। मैं बता चुका हूँ, सोने का पाया सबसे अच्छा होता है। स्वर्ण, स्वर्ण के तरह आपको रिजल्ट मिलेंगे, स्वर्ण की तरह चमकने का मौका मिलेगा। अपॉर्चुनिटीज़ ढेर सारी आने वाली है। कितना लाभ उठाते हैं ये तो आपके ऊपर है।
पैसा आएगा जैसे मैंने कहा, अ, उससे अच्छी चीज़ है पैसा बचाने के ऊपर भी फोकस करेंगे। पैसा सेविंग्स पे आपका फोकस रहेगा जो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट अपने आप देगा। घर के लिए अच्छा समय नहीं है, यानी कि घर के जो माहौल है उसके लिए अच्छा समय नहीं है। दूरी आएंगी और वो आएगी वाणी के कारण। वाणी में आपकी कटुता आ जाएगी और घर वालों से दूरियां थोड़ी बढ़ जाएंगी। कोशिश कीजिएगा जितना कम सब शब्दों का प्रयोग हो, स्पेशली जब अपने घर वालों से बात कर रहे हो उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। ज़्यादा बोलेंगे ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी। जॉब चेंज करना चाहते हैं ट्रांसफ़र के साथ तो आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, आपको ट्रांसफ़र भी मिलेगी, प्रमोशन भी मिल सकती है। स्टूडेंट्स जो जॉब ढूंढ रहे थे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू या फिर अपनी ग्रेजुएशन के बाद और लंबे समय से उनको जॉब नहीं मिल रही थी, इस समय में आपको अचानक से जॉब की प्राप्ति भी हो सकती है। स्वर्ण है तो हर चीज़ में अच्छा ही रिजल्ट आपको देके जाएंगे। मैरिड लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम क्यों आएगी? एक, घर वालों के इन्वॉल्वमेंट, दोनों की तरफ से घर वालों का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा हो जाएगा। कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा और आप उससे इन्फ्लुएंस भी हो जाएंगे। दूसरा, मनी मैनेजमेंट के कारण पैसों की बातचीत होगी, उस पर बहस होगी और इसके कारण प्रॉब्लम होगी। दूसरा, फिजिकल कंपैटिबिलिटी में प्रॉब्लम आएगी, थोड़ा ध्यान भी भटकेगा, इसलिए मैरिड लाइफ के लिए समय अच्छा नहीं है। लव लाइफ के लिए ठीक ठाक सा समय है, थोड़ा आपको प्रयत्न करना पड़ेगा अपने लव लाइफ को स्टेबल रखने के लिए। तो ओवरऑल तो आपके लिए जो स्वर्ण पाया बन रहा है बहुत अच्छे रिजल्ट देगा, हर तरह से इसके अच्छे ही रिजल्ट दिख रहे हैं। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स मैंने बता दिए, लेकिन इसका लाभ ही आपको मिलेगा। और अच्छा हो इसके लिए आपको क्या करना है, गणेश मंदिर में जाकर आपको या शिव मंदिर में जाकर जहाँ पे गणेश जी हैं दुर्वा अर्पण करके आनी है। दो तरह की मिठाई गणेश जी को अर्पण करने करके आनी है। वहाँ बैठकर ओम लंबोदराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करके आना है। आप ये कर लीजिएगा, अच्छा ही रहेगा आपके लिए सब कुछ। चलते हैं कैप्रिकॉन की तरफ। आपके लिए जब शनि महाराज Rashi Parivartan करेंगे, चंद्रमा उस समय गोचर कर रहे होंगे 12वें स्थान में, 4 8 12 लोहे का पाया। लोहे का पाया थोड़ा नकारात्मक होता है, तो इसके थोड़े नकारात्मक प्रभाव तो आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहला नकारात्मक प्रभाव आपकी मानसिकता पर आएगा। थोड़ा सा चीज़ों को नेगेटिव वे में लेना शुरू कर देंगे, हर चीज़ में नुक्स निकालेंगे, हर चीज़ में आपको नेगेटिविटी दिखेगी। सबसे पहली चीज़ आपके मस्तिष्क पर, आपकी मानसिकता पर, सोचने के तरीके पर इसका बुरा प्रभाव रहेगा। व्यक्ति की यदि मानसिकता ही नेगेटिव हो जाती है तो उसको कुछ भी मिल जाए, उसको उसका कुछ लाभ नहीं मिलता, यानी कि आनंद नहीं मिलता। तो कोशिश कीजिएगा कि नेगेटिव चीज़ों से थोड़ा दूर रहें, नेगेटिव लोगों से, नेगेटिव बातों से, नेगेटिव चीज़ों से जितनी दूरी बनाकर रखेंगे आपके लिए उतना ही अच्छा रहेगा।
आप लोगों से थोड़ा दूर रहने का प्रयास करेंगे। आप रहें ना रहें, लोग ही आपसे थोड़ा दूर हो जाएंगे, क्योंकि आपके व्यवहार में ही एक ऐसा कोई फैक्टर आ जाएगा कि लोग आपसे थोड़ा बातचीत करना पसंद कम करेंगे। शायद आपकी वाणी में एक जो जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं सटायर, व्यंग, वो ज़्यादा आ जाएगा। आप बात करेंगे तो लोगों को लगेगा कि आप व्यंग दे रहे हैं, उन पे उनका मजाक, उनका उपहास कर रहे हैं। ये चीज़ के कारण आपसे लोग थोड़ा सा दूर हो जाएंगे। अब ये कितना आपको प्रभावित करता है ये आपके इंडिविजुअल जीवन पर है। यदि आप ऐसे व्यक्ति हैं जो लोगों से दूर रहना ही पसंद करते हैं, इंट्रोवर्ट हैं, तो तो ठीक है, लेकिन यदि आपका काम ही ऐसा है जहाँ पे पब्लिक डीलिंग करनी पड़ती है और उसके बाद यदि ऐसा चीज़ हो गया तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है। कम्युनिकेशन गैप बहुत जगह पे आएगा, लोग आपकी बातें समझ नहीं पाएंगे। मैरिड लाइफ के लिए अच्छा समय नहीं होगा। जैसा मैंने कहा, नकारात्मकता थोड़ी सी आपकी मानसिकता में आएगी, उसका सीधा प्रभाव आपके मैरिड लाइफ पर ही होगा। आपकी ओवरऑल सेहत भी थोड़ी अच्छी नहीं रहेगी। मानसिक एवं शारीरिक सेहत पर इसका नकारात्मक प्रभाव दिख रहा है। यदि किसी बड़ी पोजीशन पे हैं, आप अपनी पावर का भी गलत यूज़ करेंगे। सपोज़ आप बहुत अच्छे कोई ऑफिसर वाली पोजीशन पे हैं, किसी बड़ी एग्जीक्यूटिव पोजीशन पे हैं, सीईओ हैं, जो भी हैं, बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं जहाँ पे आपके पास पावर है, अथॉरिटी है, एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं। आप किसी से बदला लेने के लिए अपनी पावर्स का भी गलत इस्तेमाल कर सकते हैं और हो सकता है अभी नहीं लेकिन आगे चलकर आपको उसका कुछ नकारात्मक प्रभाव भी देखने को मिले। मैं ये नहीं कह रहा कि इस समय में आपको पैसे की कमी होगी, पैसा तो आएगा, करियर में भी आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन ये जो चीज़ है जो मैंने एक चीज़ बताई, अपने पावर का गलत यूज़, ये आपको कुछ नकारात्मक प्रभाव देके जाएगा। प्रोफेशनली ये समय अच्छा दिख रहा है, पर्सनली ये समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिख रहा। पर्सनल लाइफ में, लव लाइफ, मैरिड लाइफ, घर वालों के साथ हर चीज़ में थोड़ी प्रॉब्लम आती हुई दिख रही है। स्टूडेंट्स के लिए ठीक ठाक समय रहेगा, काफ़ी सीरियस हो जाएंगे और कुछ ना कुछ सफलता आपको भी मिल सकती है, लेकिन मेहनत के बाद, क्योंकि लोहे का पाया है। तो ओवरऑल ठीक ठाक सा दिख रहा है। अपनी बातों पर, अपने व्यवहार पर, बॉडी लैंग्वेज में थोड़ी सी सकारात्मकता रखेंगे तो आपके लिए लोहे का पाया भी थोड़े बहुत अच्छे रिजल्ट दे जाएगा। उपाय क्या करना है, कृष्ण मंदिर में जाकर कृष्ण जी को मिश्री और मक्खन का भोग लगाना है। इसके साथ ही आपको गणेश मंदिर में जाकर गणेश जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाकर दुर्वा अर्पण करनी है। ये कर लीजिएगा, रिजल्ट अच्छे आएंगे। चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। आपके लिए जब शनि का Rashi Parivartan होगा तो उस समय चंद्रमा आपके लाभ स्थान में यानी कि ग्यारहवें स्थान में गोचर कर रहे होंगे और इस हिसाब से आपका बनता है सोने का पाया, क्योंकि एक छः ग्यारह में सोने का पाया बनाते हैं। नाम से स्पष्ट है, सोने का पाया। ये जो छः महीने का पीरियड है आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है।
क्योंकि लाभ स्थान का इसमें एक योगदान आ गया और मैं कहता हूँ सबसे लाभकारी स्थान है, इसलिए नाम ही उसका लाभ स्थान है। कई तरह के लाभ आपको प्राप्त होने वाले हैं। पैसा रुका हुआ था वापस आ सकता है, पैसे के सोर्सेज बढ़ेंगे। जो काम बन ही नहीं रहे थे, मतलब कि काम एकदम एंडिंग स्टेज पे आपके आपके रुक जाते थे, उन कार्यों में भी आपको सफलता प्राप्त होगी। इसके साथ ही आपकी मानसिकता में एक बदलाव आएगा। आप चीज़ों को क्रिएटिव और पॉजिटिव वे से देखना शुरू कर देंगे। भले ही इससे पहले आपके सारे काम नहीं बन रहे थे, जैसे ही Rashi Parivartan होगा और आपका सोने का पाया बनेगा। देखिए चंद्रमा है, मैं कई बार कहता हूँ लग्न और चंद्रमा में फ़र्क क्या होता है, कई लोग ये कंफ्यूज होते हैं। लग्न आपका भौतिक जीवन है, सब कुछ है। चंद्रमा आपकी मानसिकता है, आपका मन है। चंद्रमा मनसो जातः, चंद्रमा मन के कारक है। सबसे पहला बदलाव जब चंद्रमा से देखते हैं तो आता है आपके मन पर। पॉजिटिव हो जाएंगे, सकारात्मक हो जाएंगे, एक जीवन जीने का उत्साह बढ़ जाएगा। जीवन में उत्साह ही नहीं है तो कोई जीवन जीने का एक आनंद प्राप्त ही नहीं होता, नीरस सा जीवन हो जाता है। जब उत्साह आता है तो जीवन जीने का आनंद आता है। तो ये छः महीने मानसिक तौर पर बहुत अच्छा फील करेंगे और उस चीज़ का एक अच्छा रिजल्ट, अच्छा असर आपको अपनी हर चीज़ पर देखने को मिलेगा। पैसे वाइज, इनकम वाइज, भौतिक जीवन के अनुसार आपको हर जगह पे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपकी वाणी में भी एक मधुरता आएगी जो इससे पहले थोड़ी लुप्त थी। यदि इससे पहले लोग आपकी वाणी के कारण आपको, आपसे दूर हो जाते थे, आप देखेंगे आपकी वाणी के ही कारण कुछ लोग आपके नज़दीक आएंगे। ये स्वर्ण पाए के कारण है, वरना अकेले यदि मैं शनि का गोचर देखूं तो उसमें कुछ अलग रिजल्ट आएंगे। लेकिन मैंने कहा कि Jyotish में वन प्लस वन नहीं होता, कई चीज़ें देखनी पड़ती हैं। तो जो स्वर्ण पाया है ये इस शनि के गोचर को आपके लिए और अच्छा करने वाला है। स्पेशली यदि आप कुछ ऐसा काम करते हैं जहाँ पे बोलना पड़ता है तो आपके लिए स्वर्णिम अवसर रहेगा, स्वर्णिम काल रहेगा छः महीने का, आप कुछ बहुत अच्छा कर सकते हैं। फैमिली लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, सॉल्व करने के लिए अच्छा समय है। कोई कोर्ट केसेस चल रहे थे, सॉल्व करने के लिए अच्छा समय है। चीज़ें आपके आ, हित में जाएंगी। मैं तो ये कहूँगा कि यदि इसमें आपको कोई भी ऐसा मौका मिलता है जहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ की स्थिति आ जाती है, जहाँ पे आपको लगता है थोड़ा सा आप आगे आए, थोड़ा सा आपके ऑपोजिशन आगे आए और एक मिडल पॉइंट पे कहीं मिल जाए और कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, तो उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। जो लोग इन चीज़ों के थ्रू जाते हैं, कोर्ट केसेस वगैरह के थ्रू, उनको पता होगा कि एक बार केस स्टार्ट करना तो ठीक है, फिर वो जब लंबा चलता है तो कितने मुश्किल होती है। हमारे देश में वैसे ही जो कानून व्यवस्था है वो ऑलरेडी इतनी ओवरबर्डन है कि चीज़ों में देर हो जाती है। तो यदि कॉम्प्रोमाइज़ की सिचुएशन आती है किसी भी तरह तो कॉम्प्रोमाइज़ कर लीजिएगा, वही आपके लिए अच्छा रहेगा।
धर्म के प्रति रुचि बहुत बढ़ेगी, धर्म की तरफ जिज्ञासा बढ़ेगी। जो इससे पहले अपने आप को नास्तिक बोलते थे, उनके भी जो व्यक्तित्व है, जो मानसिकता है, उसमें चेंज आएगा और आप थोड़ा धर्म के प्रति, थोड़ा अध्यात्म के प्रति और आगे बढ़ेंगे। बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए ये जो सोने का पाया बन रहा है। हर तरफ से आपको अच्छे ही रिजल्ट मिलेंगे। लव लाइफ में सुधार होगा, लव लाइफ की क्वालिटी में सुधार होगा, नया रिलेशनशिप बन सकता है। इवन मैरिड लोगों के लिए भी ये समय बहुत अच्छा रहेगा। सब कुछ अच्छा दिख रहा है। इस स्वर्ण के पाए का आपको लाभ उठाना है। और अच्छा कैसे करें? गणेश जी के मंदिर में जाकर पहले गणेश जी का पंचामृत से अभिषेक करें, फिर दुर्वा अर्पण करें, फिर मिष्ठान का भोग लगाएं और हो सके तो कुछ दक्षिणा भी दे के आएँ। आपके लिए सोने का पाया आपको बहुत चमकाने वाले असर अवश्य देके जाएगा। यह पाइसेस यानी कि मीन की तरफ आखिरी राशि। आपके लिए जब Shani Rashi Parivartan करेंगे तो चंद्रमा उस समय आपके दसवें घर में गोचर कर रहे होंगे आपकी चंद्र राशि से। इस हिसाब से बनता है आपका तांबे का पाया। तीसरे नंबर का पाया है। मैंने जैसे कहा कि तांबे और लोहे के पाए में फ़र्क ये है कि लोहे के पाए में शनि महाराज बहुत मेहनत कराते हैं लेकिन रिजल्ट नहीं देते। तांबे के पाए में अच्छा ये है कि आपसे मेहनत तो करवाएंगे लेकिन उसके रिजल्ट भी आपको देते जाएंगे। तो भाई मेहनत करने के लिए तैयार हो जाइएगा। कार्य क्षेत्र में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, एक्टिव रहेंगे, कभी-कभी काम का प्रेशर भी ज़्यादा रहेगा, लेकिन उस हर चीज़ का आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप सभी देखते होंगे कि मेहनत करते हैं और रिजल्ट मिल जाते हैं तो उत्साह बढ़ता है, काम करने का मन करता है। ऐसा ही आपके साथ होगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम मेहनत करते हैं उसका कुछ रिजल्ट ही नहीं मिलता, फिर उत्साह कम हो जाता है, फिर काम करने का मन नहीं करता। आपके लिए इसके विपरीत रहेगा। जो भी मेहनत करेंगे उसके आपको बहुत जल्दी ही रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। स्पेशली पैसे के लिए, करियर के लिए ये समय अच्छा है, मेहनत करने वाला है। लेकिन जितनी मेहनत आप इससे पहले कर रहे थे, हो सकता है उसकी दोगुनी करनी हो, दोगुनी करनी पड़े, लेकिन उसके रिजल्ट भी आपको दोगुने मिलेंगे। अच्छा रहेगा। लेकिन क्या है कि meen Rashi है, अब ये थोड़े से लेज़ी होते हैं, थोड़े से मनमौजी होते हैं। अब क्या ये वो मेहनत कर पाएंगे? आपकी सफलता का लेवल उसी पे डिपेंड करता है कि क्या आप अपना मन लगा पाएंगे, क्योंकि यदि इनका मन नहीं लगता तो ये काम नहीं करते। गुरु की राशि है, जब तक इज्जत नहीं मिलती, जब तक मान सम्मान नहीं मिलता, जब तक मर्जी का काम नहीं होता, तब तक ये काम नहीं करते। तो यदि आप कुछ ऐसा कार्य करते हैं जिसमें आपको इंटरेस्ट है तो, तो आप काम करेंगे, आप बहुत पैसा कमाएंगे, नाम कमाएंगे। लेकिन यदि कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है आपको, तो शायद आपके लिए जो तांबे का पाया बन रहा है ये थोड़े नकारात्मक प्रभाव भी देगा, क्योंकि शायद आपका काम करने का ज़्यादा मन नहीं करेगा।
पैसे में बढ़ोतरी होगी, इनकम के सोर्सेज बढ़ सकते हैं, लेकिन जैसा मैं शुरू से कहते आया हूँ, तांबे का पाया है, ये मत समझिएगा कि पैसा ईजीली आने वाला है। पैसा आएगा लेकिन मेहनत करने के बाद आपके ओवरऑल व्यक्तित्व में चेंज आने वाला है। बहुत मेहनती आप हो ही जाएंगे। आपका जो लेड बैक एटीट्यूड है, आप उससे निकलने का प्रयास करेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप ओवरऑल पर्सनैलिटी ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू जाने वाले हैं। हर चीज़ में, फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, स्पिरिचुअली, हर चीज़ में आप में बदलाव आएगा, क्योंकि लग्न पर भी प्रभाव रहेगा। इसी कारण से हर चीज़ में बदलाव देखेंगे आप। आप एक्टिव हो जाएंगे, कोशिश करेंगे कि अपने आप को और एक्टिव करें, जिसके कारण हर चीज़ का लाभ उठा पाएँ। क्लैरिटी आ जाएगी माइंड में, क्रिएटिव रहेंगे, शेयर मार्केट से लाभ कमा सकते हैं, अपनी हॉबीज़ से लाभ कमा सकते हैं। इवन राइटिंग पब्लिशिंग के लिए अच्छा समय है। जो लोग बुक लिखना चाहते थे, कोई कुछ भी रिटर्न काम करना चाहते थे, उनके लिए ये जो छः महीने का कालखंड है ये बहुत अच्छा है, स्वर्णिम है। आपके, आपको एक तो आइडिया आ जाएगा कि कैसे बुक लिखें या कैसे भी कुछ रिटर्न काम करें। उसके साथ ही जो रुकावटें आ रही थी, समझ नहीं आ रहा था कि कैसे कोई ये काम करे, राइटिंग का, ब्लॉग लिखना, कोई आर्टिकल लिखना, बुक लिखना, इन सब में आपको क्लैरिटी आ जाएगी। लव लाइफ के लिए अच्छा समय है, मैरिड लाइफ के लिए भी ठीक ठाक समय है। सबसे अच्छा समय ये आपके करियर के लिए होगा। जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, बाकी चीज़ें थोड़ी कम प्रायोरिटी लिस्ट पे डाल दीजिएगा। ये छः महीने हैं, कोशिश कीजिएगा कि बहुत मेहनत करें, क्योंकि इसके बाद जब Shani Rashi parivartan करेंगे जनवरी में, उस समय भी मैंने थोड़ा बहुत देखा था सबके लिए, तो उस समय शायद आपका चांदी का पाया ही बन रहा है, तो वहाँ पे भी आपको अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो मेहनत को पीछे मत छोड़िएगा इस छः महीने में, जितनी मेहनत करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, स्पेशली कार्य क्षेत्र में। एक चीज़ है, अपनों से संबंधों में थोड़ी दूरी आएंगी, मैं ये नहीं कह रहा लड़ाई होगी, लेकिन क्योंकि कार्य में ही इतना बिजी रहेंगे कि संबंधों में उसके कारण थोड़ी दूरियां आ जाएंगी। प्रॉब्लम्स नहीं कह रहा, दूरियां इसलिए आएंगी क्योंकि समय कम दे पाएंगे। ओवरऑल आपके लिए ठीक ठाक दिख रहा है, मेहनत करेंगे, शनिदेव भर भर के आपको रिजल्ट देंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको किसी भी भैरव मंदिर में जाकर दो नारियल अर्पण करके आने हैं और एक मीठा पान अर्पण करके आना है, और गणेश जी को भी एक मीठे पान का भोग लगाना है। ये कर लीजिएगा, आपके लिए ये जो तांबे का पाया है ये आपको और अच्छे रिजल्ट देगा। तो ये था पाया निर्धारण या मूर्ति निर्णय के क्या प्रभाव रहेंगे मेष से लेकर meen Rashi पर। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।